Assalamu alaikum KG class. How are you? I hope you are fine. Students, today we will read about the concept of this and that. आज हम वर्ड दिस और दैट को यूज़ करना सीखेंगे। यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है चूज़ द करेक्ट वर्ड और यहाँ पर दो वर्ड गिवन हैं दिस एंड that. अब किसी चीज़ के साथ जुमले में दिस और दैट को कब इस्तेमाल किया जाता है ये मैं आज आपको बताऊंगी। The word this is use for things which are near. This उन चीज़ों के साथ यूज़ किया जाता है जो चीज़ें आपसे करीब हों। And the word that is use for things which are far away. और दैट उन चीज़ों के लिए यूज़ किया जाता है जो चीज़ें आपसे दूर हों। अब यहाँ पर इन सेंटेंस को कंप्लीट करने के लिए हमें दिस एंड दैट वर्ड दिए गए हैं। अब हमने इन पिक्चर्स को देखकर यहाँ पर इन सेंटेंसेस को कंप्लीट करना है। तो यहाँ पर आपको समझाने के लिए एक पिक्चर गिवन है जिसमें आप हाथ के इशारे से ये समझ सकते हैं कि इसके साथ कौन सा वर्ड आएगा। तो जो चीज़ें आपसे करीब होती हैं उनके लिए आप हाथ का इशारा इस तरह से करते हैं जैसे ये चीज़ हमारे पास पड़ी हुई है, और जो चीज़ आपसे दूर हो उसके लिए आप हाथ का इशारा इस तरह से करते हैं कि ये चीज़ आपसे दूर है। तो सबसे पहले है डैश इज़ अ पाइन एप्पल। तो यहाँ पर आप देखें कि पाइन एप्पल जो है वो आपके करीब है, तो उसके, इसके लिए यहाँ पर यूज़ होगा this. This is a pineapple. अब नेक्स्ट पिक्चर है एयरप्लेन की। तो एयरप्लेन दूर है, वैसे भी जब आप एयरप्लेन को उड़ते हुए देखते हैं तो आप हाथ के इशारे से करते हैं कि दूर है, तो इसलिए यहाँ पर भी इसी तरह पिक्चर गिवन है, आपने यहाँ पर लिखना है दैट इज़ एन एयरप्लेन। ठीक है, और यहाँ पर आप ये भी कॉन्सेप्ट देखें कि ए जो है कॉन्सोनेंट वर्ड्स के साथ यूज़ होता है और एन वावल्स के साथ। यहाँ पर एयरप्लेन वावल के साथ शुरू होता है, ए ई आई ओ you vowels हैं, तो यहाँ पर एन भी आपने यूज़ करना है। सो यहाँ पर आएगा दैट इज़ एन एयरप्लेन।
तो यहाँ पर नेक्स्ट पिक्चर गिवन है लीफ की। तो लीफ आप देखें कि ये हमारे नियर है यानी करीब है, तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे दिस इज़ अ लीफ। इसी तरह नेक्स्ट है पिक्चर बुक की। तो बुक की पिक्चर भी हमारे करीब पड़ी है। जैसे अब मैं यहाँ पर आपको पढ़ा रही हूँ तो बुक मेरे बिल्कुल पास पड़ी है, तो मैं ऐसे ही लिखूँगी कि this is a book. Next picture given है सन की। तो सन बच्चों यहाँ ज़मीन से दूर है, तो उसके लिए हम हाथ का इशारा इसी तरह से करते हैं, तो इसलिए यहाँ पर आएगा दैट इज़ अ सन। तो जो चीज़ हमसे दूर होती है उसके लिए हम वर्ड यूज़ करते हैं दैट, एंड जो चीज़ हमारे लिए करीब होती है उसके लिए हम वर्ड यूज़ करते हैं दिस। तो सन के लिए हम यूज़ करेंगे दैट इज़ अ सन। ओके बच्चों, ये तो था concept this and that use करने का। तो नेक्स्ट अब हम सीखेंगे वर्ड इट के बारे में। तो स्टूडेंट नेक्स्ट वर्ड है इट, आई टी इट। जिस तरह हम सेंटेंसेस में किसी एक चीज़ के साथ दिस और दैट का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उसके लिए हम करीब की चीज़ों के लिए दिस और दूर की चीज़ों के लिए दैट का इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह सेंटेंसेस में इट भी यूज़ किया जाता है। It is use for things and animals. It जो है वो तमाम जानवरों और चीज़ों के नामों के साथ यूज़ किया जाता है। इसके लिए दूर और करीब का कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता। यहाँ पर क्वेश्चन गिवन है, read and write sentences and match with pictures. First one is done for you. यहाँ पर इट इज़ अ चिक, ये आपके लिए यहाँ पर किया गया है, इसलिए यहाँ पर लिखा हुआ है इट इज़ अ चिक। ये नेक्स्ट भी मैंने यहाँ पर फिल कर दिए हैं ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो, तो इनको आपने खुद से इसी तरह से करना है। इट इज़ अ फिश, इस तरह से मैच करेंगे और इसके सामने ये सेंटेंस कंप्लीटली लिखेंगे, इट इज़ अ फिश। इस तरह नेक्स्ट है इट इज़ अ शू, इसको यहाँ पर मैच करेंगे और इसके सामने ये सेंटेंस लिखेंगे, इट इज़ अ शू।
तो यहाँ पर नेक्स्ट पिक्चर है स्टार की, तो इसको हम इट इज़ अ के साथ जब मैच करेंगे तो इट इज़ अ स्टार। तो उसके सामने जो सेंटेंस लिखने की जगह दी गई है यहाँ पर लिखेंगे इट इज़ अ स्टार। तो नेक्स्ट पिक्चर है बोट की, इसको मैच करेंगे इट इज़ अ बोट और सेंटेंस लिखेंगे इट इज़ अ बोट। आगे नेक्स्ट पिक्चर है बर्ड की, तो इसको इट इज़ ए के साथ मैच करेंगे। सो ये बनेगा इट इज़ अ बर्ड। आगे सेंटेंस कंप्लीटली लिखेंगे इट इज़ अ बर्ड। ओके स्टूडेंट्स, ये तो था concept this, that and it का। आई होप कि आपको कम्प्लीटली समझ आ गया होगा। अब आपने खुद से इन तमाम वर्ड्स की प्रैक्टिस करनी है। अल्लाह हाफिज़।